पीजेपी की सांसत साबतरी पाई फूले ने दिया बड़ा बयान, कहा आयोधा में राम का नहीं बने भगवान बोतम बुद्ध का मंदिर। पीजेपी की सांसत साबतरी पाई फूले ने बयान दिया है कि लंबे वक्त से अपनी पाईटी और सरकार की नीतियों का विरोध करने वाली सांसत फूले ने रविवार 21 अक्तूबर को कहा कि अयोधा में विवार्दित भूमी पर गोतम बुद्ध का मंदिर बनवाया जाना च जिसमें उन्होंने अपने समर्थतों से कहा था कि वह अर्ध्या में राममंदिर के निर्मान की तियारी करें पतरकारों से बात करते हुएं सुआ है क्योंकि विवादित इस्तल की खुदाई के दौरान मौके से भगवान गोतमभुत की परतिमाई मिली हैं विद्वानों ने भी अपने सोध में पाया है कि ये इस्थान बहुत धरम से जुड़ा हुआ है बहुत धरम ही एकमात ऐसा धरम है जो जाती और वर्क की आधार पर किस किसी से बेदबाव नहीं करता किर्पिया करके चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें वाशेर करें और कमेंट बॉक्स में अपने सुझाब दें